Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history series में लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में, और इस क्विट इंडिया मूवमेंट में हम लोगों ने देखा था कि गांधी जी ने किस तरीके से अपना 13 पॉइंट एजेंडा दिया था और इसमें बताया था कि अल्टीमेटली हमें क्या कुछ करने की ज़रूरत है क्विट इंडिया मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए। <clears throat> अल्टीमेटली क्विट इंडिया मूवमेंट के बाद में जितने भी कांग्रेस के मेंबर्स थे इंक्लूडिंग गांधी, सबको ही अरेस्ट कर लिया जाता है और अरेस्ट करने के बाद में सबको अलग-अलग जगहों पे रख दिया जाता है, जैसे कि गांधी जी को रख दिया जाता है आगा खां पैलेस पे और बाकी लोगों को फिर अलग-अलग जगहों पर अहमद खां पैलेस वगैरह पे रख दिया जाता है। और इस तरीके से जो मोमेंट है वो एक लीडरलेस मोमेंट के फॉर्मेट में चल रहा था, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ थी और इंडियन नेशनल स्ट्रगल में बहुत बड़ा मूवमेंट माना जाता है, क्योंकि इस मोमेंट के बाद में अल्टीमेटली जो इंडिया है वो आज़ाद हो गया था। अब देखिए, एक तरफ जब गांधी एंड कांग्रेस फैमिली जब ये अरेस्ट हो रखी थी, वहीं पर बैकग्राउंड में दूसरे साइड में फिर बाकी के जो संस्थाएं थीं, बाकी के जो ऑर्गेनाइजेशंस थे, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी और जो भी पॉलिटिकल लीडर्स थे, वो भी अपना काम कर रहे थे। और इसमें एक बहुत बड़े नेता के रूप में उभर के आए थे, आते हैं हमारे सुभाष चंद्र बोस। हालांकि सुभाष चंद्र बोस बहुत पहले से ही एक लीडरशिप, अपनी जो लीडरशिप की जो आइडेंटिटी थी वो बहुत पहले ही इन्होंने अपनी चमका रखी थी। तो हम लोग ज़रा बात कर लेते हैं सुभाष चंद्र बोस के भी बारे में, क्योंकि अपने आप में बहुत बड़ी हस्ती हैं और इन द इंडियन हिस्ट्री जितनी भी बुक्स वगैरह हैं, सुभाष चंद्र बोस की जितना कंट्रीब्यूशन है उतना इनको इम्पोर्टेंस बुक्स में नहीं दी गई है। जानेंगे हम लोग आखिर में इनके बारे में, कुछ नॉवेल्स भी हैं उनको भी अगर आप रीड करना चाहें then you can read, या फिर एक सीरीज़ बनाई गई है बोस सीरीज़, उसको भी आप लोग देख सकते हैं, बोस सीरीज़। और यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे से बोस के बारे में, बोस की जीवनी को, इनके जो भी लाइफस्टाइल वगैरह थी और इनके जो थॉट्स वगैरह थे उनको भी दिखाया गया है। तो यू कैन वॉच दिस, अगर आपको इंटरेस्ट आता है तो बिल्कुल देख सकते हैं। सुभाष चंद्र बोस के बारे में बात किया जाए तो देखिए, शुरुआती दिनों में इनकी जो आ, मतलब बर्थ वगैरह हुई थी वो ट्वेंटी थर्ड जनवरी 1897 को इनका बर्थ हुआ था। कहाँ पर हुआ था? उड़ीसा में कटक में हुआ था। फिर शुरुआत में फैमिली इनकी अच्छी थी, फैमिली जो है रिच फैमिली थी और ये शुरुआत से ही काफ़ी ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट थे। अल्टीमेटली इन्होंने क्या है कि 1921 में सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन दिया था और वो उसमें पास हो गए थे। इनकी ऑल इंडिया रैंक 4 आई थी। ऑल इंडिया रैंक 4 आने के बाद में ऑब्वियस ही बात है कि इनको काफ़ी नेम फेम मिल जाएगा सोसाइटी में, लेकिन इन्होंने क्या है कि तुरंत के तुरंत इस नौकरी को रिजेक्ट कर दिया था। रिजेक्ट करने के पीछे कारण यही था कि एक फ्री सोल थे और ये बचपन से ही फ्री सोल के तरीके से रहते थे। इनके फादर जो थे वो परेशान रहते थे कि मतलब 7 साल 8 साल की उम्र में जो बच्चा खिलौने वगैरह के लिए ज़िद करता है और खिलौने के लिए मारपीट करता है, ये आज़ादी के लिए लड़ाई करते थे। तो मतलब कहीं ना कहीं ये इनकी जो आज़ादी थी, इनकी जो थॉट प्रोसेस थी वो बचपन से ही काफ़ी शार्प थी, बहुत ही डिफरेंट थी। इनके पॉलिटिकल गुरु, इन्होंने अपने पॉलिटिकल गुरु के रूप में चितरंजन दास, सी आर दास को इन्होंने माना था।
1923 में मेयर के रूप में, कलकत्ता के मेयर के रूप में ये चुने गए थे। अल्टीमेटली जो 1938 का हाजीपुर सेशन था, इन्हें आ, मतलब सुभाष चंद्र बोस ने इसे प्रेसाइड किया था और इसके बाद से 1939 को भी इन्होंने प्रेसाइड किया हुआ था। इन्होंने कई सारी एक्टिविटीज़ वगैरह को जन्म दिया था। अब जरा यहाँ से इनके थॉट प्रोसेस को जरा समझिएगा। थोड़ा सा पहले एक बैकग्राउंड ले लेते हैं और फिर उसके बाद से इन, इनके थॉट प्रोसेस को समझते हैं। देखिए ध्यान से समझना है। हमारे जो सुभाष चंद्र बोस हैं, शुरुआत में क्या है कि नो डाउट सभी लोग शुरुआती दिनों में गांधी जी से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। तो गांधी जी से ये हमारे जो सुभाष चंद्र बोस हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे और इन्फ्लुएंस होने का मतलब ये था कि इन्होंने भी गांधी जी को मान रखा था कि हाँ ठीक है, ये हमें आज़ादी दिला सकते हैं। और इस कारण से इन्होंने गांधी जी पर एक तरीके से कह लीजिए कि अंधा विश्वास इन्होंने भी किया था, नो डाउट अबाउट it. और इवन जो गांधी जी बोलते थे उसको ये फॉलो भी करते थे, that is सत्याग्रह। सत्याग्रह को फॉलो किया जाता था। लेकिन जब 1920 का जो ये असहयोग आंदोलन था, that is the non cooperation movement, और वहाँ पर जब गांधी जी ने अपने वादे, मतलब इन्होंने वादा किया था कि एक साल में हम आज़ादी दिलाएंगे, लेकिन वहाँ पर कुछ हुआ नहीं था। इस तभी से सुभाष चंद्र बोस थोड़ा सा अलग आइडेंटिटी रखना शुरू कर दिए। अगर देखा जाए तो इनकी थॉट प्रोसेस थी वो थोड़े कम्युनिस्ट टाइप की थी, ये कम्युनिस्ट नेता थे। देखिए कम्युनिस्ट होना गलत नहीं है, वो बात दूसरी है कि आज की डेट में कम्युनिस्ट को एक गलत आइडेंटिटी के रूप में प्रमोट किया जा रहा है, बट स्टिल कम्युनिस्ट अगर एक थॉट रही, अगर एक कम्युनिस्ट थॉट देखा जाए तो ये काफ़ी प्रोग्रेसिव थॉट होती है और काफ़ी अच्छी थॉट होती है। In fact this is good for the society. तो इनकी थॉट थोड़ी सी कम्युनिस्ट थी। इन्होंने ये कहा कि देखिए हमें अपने आज़ादी से मतलब है और हमें कहीं ना कहीं गिव एंड टेक करना पड़ेगा ही पड़ेगा। इवन अगर आज़ादी को देखेंगे भी तो कहीं ना कहीं गिव एंड टेक की सिचुएशन आपको ब्रिटिशर के साथ में देखने को मिलती भी है। तो सुभाष चंद्र बोस ने पहले से ही इसे रीड कर लिया था कि हमें गिव एंड टेक की पोजीशन देखनी होगी। तो अल्टीमेटली कांग्रेस में आते ज़रूर हैं। जब ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन जाते हैं तो यहाँ पर होता क्या है कि इन्हें इन्होंने 2000 एक तरीके से कह लीजिए कि जो आर्म्ड फोर्सेस थी 2000 लोगों की इन्होंने आर्मी बनाई थी और इन सारे लोगों को इन्होंने ड्रेस दिया था, आर्म्ड ड्रेस दिया था और उस कारण से जो ब्रिटिशर थे उनसे डर गए थे। अब यहाँ पर देखिए डरने का भी रीज़न है। डरने के पीछे रीज़न यह है कि सुभाष चंद्र बोस नए नए तरीके निकाल करके लेकर के आते थे और इस नए नए तरीके के कारण से अल्टीमेटली इनको, इनसे जो ब्रिटिशर थे वो परेशान रहते थे। सबसे पहले 1927 के दौरान में इन्होंने बैक टू इंडिया, ये मतलब इंडिया आते हैं और इन्होंने अपनी political party Indian Independence League ये बनाए रहते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पर ही नेहरू जी की हेल्प रहती है। इससे पहले 1924 के दौरान में इनको अरेस्ट कर लिया जाता है और अरेस्ट करके इन्हें मांडले जेल भेज दिया जाता है। और ये जेल भेजने के पीछे कारण यही रहता है कि इन्होंने अपनी एक आर्म्ड फोर्स बना रहे रहते हैं, मतलब कि ये जब मेयर बन जाते हैं 1923 में तो अल्टीमेटली इन्होंने अपनी एक 2000 लोगों की आर्मी बना ली थी और इस कारण से जो ब्रिटिशर थे वो डर गए थे कि मतलब ये कौन सा नया आफत आ गया है जिसके कारण से जो है इनको फिर फटाफट एनएसए के रासुका उस समय की एक तरीके से कह लीजिए कि सीक्रेट एक्ट के तौर पर इनको मांडले जेल भेज दिया गया था और ये इनका फिर तब से जेल से आना जाना लगा रहा था। आने के बाद में अल्टीमेटली इन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस लीग एक पार्टी बनाई, जवाहरलाल नेहरू इसमें सपोर्ट में थे। 1938 में इन्होंने कांग्रेस को प्रिसाइड किया। 1939 में फिर से ये जीत जाते हैं, मतलब इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं, इलेक्शन में ये कांग्रेस में प्रेसिडेंट चुन लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस के बीच में थोड़ा सा इशू हो जाता है। अब देखिए इशू भी ऐसा नहीं है, यहाँ पर आप जज नहीं कर सकते हैं कि सुभाष चंद्र बोस में प्रॉब्लम थी या फिर गांधी जी में प्रॉब्लम थी। देखिए प्रॉब्लम किसी में नहीं थी, प्रॉब्लम थी दोनों की सोच में। एक तरफ जहाँ पर हमारे सुभाष चंद्र बोस जी थे, उनका ये कहना था कि देखो बिना गन उठाए, बिना मारे, बिना किसी को मर्डर किए आज़ादी पॉसिबल नहीं है। हम लोग गिड़गिड़ा करके, भीख मांग करके आज़ादी नहीं मांग सकते हैं। इवन अगर फॉरेन में देखेंगे तो एक तरफ जहाँ पर जर्मनी या फिर रशिया या फिर मतलब कोई भी अगर कंट्री उठा लीजिए, बिना रिवोल्यूशन के कहीं पर आज़ादी नहीं मिली है, तो इस वजह से हमें भी आज़ादी नहीं मिल सकती, ऐसा हमारे सुभाष चंद्र बोस का कहना था। वहीं दूसरी ओर जो हमारे गांधी जी थे, इनका ये कहना था कि देखो ऐसा है कि अगर हम बाहर के कंट्री में देखेंगे तो वहाँ पर रिवॉल्यूशन हुआ है जिसके कारण से लोग रिवॉल्यूशनरी हो गए हैं, मतलब that will not be, अगर वो डेमोक्रेसी होगी भी तो वो that will not be stable democracy. और हमें एक अच्छा भारत, एक आदर्श भारत अगर बनाना है तो ऑब्वियसली हमें सत्याग्रह का रास्ता अपनाना पड़ेगा। सुभाष चंद्र बोस के कई सारे ऐसे एक्टिविटीज़ पाए गए थे ड्यूरिंग मतलब जब ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे तभी से, और इस कारण से गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस में थोड़ा सा इनके थॉट प्रोसेस में अब एक खटक आ गई थी कि एक तरफ गांधी जी के आदर्शों के खिलाफ सुभाष चंद्र बोस चल रहे थे, तब जब कांग्रेस गांधी जी को ही फॉलो करती थी। तो ऑब्वियस सी बात ही, आज नहीं तो कल सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस से इस्तीफा देना ही था, कांग्रेस से निकलना ही था। और अल्टीमेटली वो चीज़ होती है 1939 में। 1939 में बोस अल्टीमेटली जो कांग्रेसमैन रहते हैं वो बोस को चुनते हैं, लेकिन गांधी जी के जो कंटेंडर रहते हैं वो रहते हैं पट्टाभि सीतारमैया। क्वेश्चन ये होता है गांधी जी खुद क्यों नहीं लड़ लेते थे? इसलिए नहीं लड़ लेते थे क्योंकि 1932 में जब इन्होंने पूना पैक्ट साइन किया था, इनफैक्ट पूना पैक्ट क्या 1930 से पहले ही इन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया था और कहा था कि हम भाई राजनीति वगैरह नहीं करेंगे, लोगों का मेरे पे विश्वास नहीं है, मैं अब राजनीति ही नहीं करूँगा, मुट्ठी भर से, मुट्ठी भर मिट्टी से मैं कांग्रेस जैसी संस्था खड़ा कर दूंगा। तो ऐसा इन्होंने गांधी जी ने कह रखा था। तो इस वजह से पट्टाभि सीतारमैया को ये अपने तरफ से कंटेंडर बनाते हैं जो कि हार जाते हैं। हारने के बाद अल्टीमेटली बोस जीत तो जाते हैं, लेकिन इन्होंने देख लिया, सेंस कर लिया कि यार यहाँ पर जो है हमारे काम लायक चीज़ें नहीं हैं, हमारी जो भी मेथड्स वगैरह हैं उसमें हमें आगे जा कर के कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा, तो चलो यहाँ पर अपना बोरिया बिस्तर संभालते हैं और निकलते हैं।
अल्टीमेटली यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद को बना दिया जाता है प्रेसिडेंट। तो this is Rajendra Prasad, यहाँ पर प्रेसिडेंट बना दिए जाते हैं कांग्रेस के, और ये फिर निकल करके अपना फॉरवर्ड ब्लॉक बना देते हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक बना दिया गया है हमारे फॉरवर्ड ब्लॉक। अब देखिए फॉरवर्ड ब्लॉक कहाँ बनाते हैं, इंडिया बनाते हैं कि बाहर बनाते हैं? ऑब्वियसली इंडिया में ही बनाते हैं, इंडिया में बनाते हैं 1939 में, और उसके बाद से रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को वापस से जन्म दे देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं काम करना। फिर 1940 में ब्रिटिशर ने इंडियन सिक्योरिटी एक्ट के नाम पर इन्हें फिर से इम्प्रिजन कर दिया, इम्प्रिजन कर लेते हैं। सुभाष चंद्र बोस जो होता है वो जेल में चले जाते हैं। अब जरा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जेल में जाते ज़रूर हैं, इनको हाउस अरेस्ट फिर कर लिया जाता है। ये देखा जाता है कि जो हमारे बोस जी हैं वो तरह तरह के नए नए उत्पात मचा रखे हैं, तो इन्हों इनको इनके घर में ही हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है। हाउस अरेस्ट करने के दौरान में इन्होंने अगेन अपनी नए प्लानिंग किया। प्लानिंग के दौरान में ये पहुंच गए पेशावर, पेशावर चले गए। पेशावर से फिर अल्टीमेटली, अब ज़रा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पेशावर में जब ये थे तो इनको अपना एक पासपोर्ट चाहिए होगा। ऑब्वियसली इंडिया के बाहर अगर जा रहे हैं आप तो आपको एक पासपोर्ट की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर इन्हें एक पासपोर्ट मिला और इस पासपोर्ट पर ये पठान पासपोर्ट से, पठानी पासपोर्ट से अल्टीमेटली ये इंडिया से बाहर निकले थे पेशावर से। पेशावर में जब थे तो इनको अगेन जो है एक रिवॉल्यूशनरी पर्सन ही मिला और जो हेल्प कर रहा था। इनका टारगेट था कि किसी तरीके से मॉस्को चलते हैं, वहाँ पे जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है वो हेल्प कर देगी और इंडिया को आज़ादी दिलाने में फोर्सेस वगैरह दे देगी। लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद भी बोस जी को कुछ लीड नहीं मिला, तो अल्टीमेटली ये निकल गए बर्लिन। बर्लिन में चले गए और बर्लिन में जब गए थे तो किसके पासपोर्ट से गए थे? अब देखिए नया पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर ये इटालियन पासपोर्ट से गए थे, इटालियन पासपोर्ट से। और ये जो इटालियन पासपोर्ट था उसका नाम था ऑरलैंडो मैजेंटा। तो this is Orlando magenta, इस पासपोर्ट से गए थे बर्लिन। अब बर्लिन पहुंच गए, वहाँ पर भी अगेन इन्होंने क्या है चीज़ों को देखा, ऑब्जर्व किया और फिर यहाँ पर जर्मनी में ही दिस हिटलर से मिलते हैं। हिटलर से मिलने के बाद में दोनों लोगों के विचारों में विचार विमर्श होता है और फिर अल्टीमेटली जो हिटलर रहते हैं वो सपोर्ट प्रोवाइड कर देते हैं कि हाँ ठीक है, हम सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए, जो भी आपको करना है। तो यहाँ पर इन्होंने यही पूछा कि यार ये बताओ तुम करना क्या चाहते हो। तो फिर अल्टीमेटली बोस ने यही कहा कि जो भी यहाँ पर प्रिजनर्स हैं, इंडियन प्रिजनर्स हैं, उनको आप हमें दीजिए, हम उसमें रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ कराने के लिए उनको ट्रेनिंग देंगे, उनको उत्साहित करेंगे। और अल्टीमेटली यहाँ पर हमारे बोस जी मुक्ति सेना बना लेते हैं जर्मनी में। और यहीं पर इन्होंने रेडियो रेडियो की मतलब एक्सेस मिल जाती है इन्हें जर्मनी से ही, और इन्होंने रेडियो से ही अनाउंस किया और गांधी जी को राष्ट्रपिता बोला था यहाँ पर, और तभी से गांधी जी का नाम राष्ट्रपिता बन जाता है। यहाँ से इन्होंने बताया कि हम मुक्ति वाहिनी बना रखे हैं यहाँ पर और हम इंडिया में रशिया के थ्रू अटैक करेंगे और इंडिया को फ्री करेंगे। तो ये टेक्निक थी हमारे सुभाष चंद्र बोस की। तो Congress was requesting freedom for Britishers, जबकि बोस का डिफरेंट थॉट था let's defeat British in world war two and automatically हमें क्या है कि फ्रीडम मिल जाएगी। ये था हमारे बोस जी का मास्टर स्ट्रोक। और यहाँ पर अल्टीमेटली इन्होंने क्या है रेडियो स्टेशन से फिर जो है अपनी स्पीच दी थी और गांधी जी को आ, मतलब दिस राष्ट्रपिता कहा था। बाकी जर्मन्स ने इनको जो है वो नेताजी कहा था, नेताजी का टाइटल दिया था। फिर अल्टीमेटली जर्मनी और जापान के बीच में अलायंस हो जाता है 16 फरवरी 1942 वर्ल्ड वॉर टू के अंडर में ही, और जापान जो है वो इंडिया को हेड करना शुरू कर देता है। अल्टीमेटली यहाँ पर अब ज़रा ध्यान से समझिएगा फिर से, जापान में कौन-कौन है। जापान में हमारे रास बिहारी घोष जा चुके थे, जिसको कि लास्ट क्लास में ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है कि जो हमारे रास बिहारी बोस हैं, ये जब बंगाल में हार्डिंग पर बॉम्ब अटैक किया गया था उसके बाद से ये भाग गए थे और भाग करके जापान में ही अपना जो भी काम करना है वहाँ से काम कर रहे थे। और यहीं पर इन्होंने अपनी इंडियन इंडिपेंडेंस लीग भी बना रखी थी, जहाँ पर रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को जांचने, परखने और ट्रेनिंग देने का ये काम करते थे। अब अल्टीमेटली ये पहुँच जाते हैं सिंगापुर, सिंगापुर से मलाया और मलाया से बर्मा और फिर अल्टीमेटली इंडिया। ये रहता है रासबिहारी बोस या फिर कहिए जापानीज़ आर्मी का जो ये पाथवे है। अब यहाँ पर अल्टीमेटली बैंकॉक की समिट होती है जहाँ पर तीनों लीडर आ जाते हैं। तीनों का मतलब हो गया इंडियन इंडिपेंडेंस लीग, और ये इंडियन इंडिपेंडेंस लीग किसकी है? रासबिहारी घोष की है, ये आ जाती है। इसके अलावा जब दोनों लोगों के बीच में वॉर हुआ रहता है, ब्रिटिश फोर्सेज और जापानीज फोर्सेज, तो यहाँ पर हमारे रहते हैं कैप्टन मोहन सिंह। कैप्टन मोहन सिंह के साथ में फोर्टी थाउजेंड की आर्मी रहती है। अब यहाँ पर ज़रा ध्यान से समझना है फिर से, वर्ल्ड वॉर है, वर्ल्ड वॉर में on the soil of Burma एक तरफ ब्रिटिश इंडिया है, दूसरे तरफ जापान है, एक तरफ कैप्टन मोहन सिंह है, दूसरे तरफ मेजर फुजिहाना और प्रीतम सिंह है। Ultimately captain Mohan Singh surrender कर देते हैं और अब यहाँ पर तीनों लोग मिल गए। कैप्टन मोहन सिंह उनकी फोर्टी थाउजेंड की जो आर्मी जो अभी अभी ब्रिटेन की, ब्रिटेन की तरफ से हारी है, तो ये भी आ गए। सुभाष चंद्र बोस भी हमारे आ गए थे और इनकी मुक्ति वाहिनी इन्होंने बना के रखी है जर्मनी से ही। रासबिहारी घोष जापान से और इन्होंने अपनी बना रखी है इंडियन इंडिपेंडेंस लीग, और ये तीनों मिलकर के अब आ गया आज़ाद हिंद फौज। और आज़ाद हिंद फौज की कमांड दे दी जाती है सुभाष चंद्र बोस की कि चलो भाई अब आप ही लीड करना, आप ही आगे जो कुछ भी होगा वो देखना। तो इस तरीके से चीज़ें चल रही थी। अब ये जो आज़ाद हिंद फौज है अल्टीमेटली अटैक कर देती है, कहाँ पर अटैक कर देती है? इंडिया। इंडिया में भी क्या है कि बर्मा पे अटैक करती है और बर्मा पे अटैक करने के बाद में यहाँ पर झंडा फहरा दिया जाता है, आज़ाद हिंद फौज का झंडा फहरा दिया जाता है। और फिर अब ये अल्टीमेटली मणिपुर के रास्ते मणिपुर और असम को ये फतह कर लेते हैं, मणिपुर और असम को ये जीत जाते हैं। लेकिन उसी समय एक ख़तरनाक चीज़ हो जाती है। ख़तरनाक चीज़ ये होती है कि जो जापान है वो वर्ल्ड वॉर टू में हार जाता है। हार जाने के कारण से फिर अल्टीमेटली आज़ाद हिंद फौज पे जो भी सपोर्ट जापानीज़ फोर्सेस का था वो छूट गया, वो ख़त्म हो गया था।
एक तरफ जहां पर क्विट इंडिया मूवमेंट के बाद जितने भी नेताजी लोग थे वो जेल में बंद कर दिए जा चुके थे। अंडरग्राउंड मूवमेंट जो होता है उषा मेहता एंड ऑल का ये चल रहा था, रेडियो कैप्चर कर लिया गया था। तो इंडिया में भी जितनी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ थी वो लगभग लगभग बंद हो गई थी। ये हम लोग बातें कर रहे हैं वर्ल्ड वॉर टू के दौरान में। फिर वर्ल्ड वॉर टू हो रहा था जहाँ पर अब जापान जो है वो हार गया। तो इस कारण से अब क्या हुआ कि जो ये आज़ाद हिंद फौज है ये भी अब पकड़ी गई और जितने भी ब्रिटिश फोर्सेस थे जो वर्ल्ड वॉर टू लड़ रहे थे वो पूरी फोर्सेस आज़ाद हिंद फौज पे टूट पड़ी। ऑब्वियस सी बात है आज़ाद हिंद फौज जो है वो हार जाती है और हार जाने के बाद में अल्टीमेटली आज़ाद हिंद फौज जो है वो सरेंडर कर देती है। सरेंडर करने के बाद में रेड फोर्ट ट्रायल इनका होता है, लाल किला ट्रायल होता है नवंबर 1945 में। इनके ऊपर में सेडिशन चार्ज लगा रहता है। इसमें तीन मेन लीडर्स रहते हैं, शाह नवाज, प्रेम सहगल और ढिल्लों। और इन तीनों लोगों को ultimately death, hang till death का ऑर्डर दे दिया जाता है कोर्ट से, क्योंकि सीधी सी बात है इन पर सेडिशन चार्ज लगा रहता है। अब ये जो कहानी चल रही है वो चल रही है 1945 के दौरान में। और 1944 तक क्या हुआ था कि 1944 के एंड तक जितने भी कांग्रेस के मेंबर्स थे जो क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान में जेल भेजे गए थे वो सब अब छूट करके वापस आ गए थे। छूट करके आने के बाद में इन्होंने पूछा भाई हाँ बताओ क्या क्या हुआ था, ऊँ आ कर रहे थे सब लोग अपना अपना। तो अल्टीमेटली पता चला कि हम लोग जब जेल में बैठे हुए थे तो सुभाष चंद्र बोस बड़े अच्छे लीडिंग कमांड में थे और इन्होंने इंडिया को आज़ाद कराने के लिए हर तरफ से इन्होंने कोशिश की थी। और हुआ ये था कि इनकी जो आज़ाद हिंद फौज है वो ब्रिटिश फोर्सेस पकड़ ली गई है और यहाँ पर इनकी किस्मत ख़राब हो गई थी। तो अब जितने भी कांग्रेसमैन थे, कांग्रेस के मेंबर्स थे, उनका एक ही टारगेट था कि जितने भी INA के मेंबर्स हैं इनको, इनकी जो फांसी हुई है उसको हमें रोकना है। तो इनका सोल टारगेट हो गया था कि जो भी ये हैंग टिल डेथ वाला जो सेंटेंस दिया गया है इसको हमें ख़त्म करना है। तो Congress in the meanwhile got release and got to know about INA and its struggle. Resolution लिया गया कि save the soldiers of INA. Main leadership में कौन-कौन थे? भूला भाई देसाई थे, इनके साथ में तेज बहादुर सप्रू थे, कैलाश नाथ काटजू थे, जवाहरलाल नेहरू थे और अरुणा आसिफ अली थे। इन लोगों ने फिर अल्टीमेटली क्या हुआ कि कोशिश किया बचाने की, लेकिन कोर्ट में नहीं बचा पाए और अल्टीमेटली जो ये डेथ सेंटेंस है उसको कंटिन्यू रखा गया। अब क्या करना है? अब सिर्फ एक ही फोर्स आती है और वो होती है पब्लिक फोर्स। अब लोगों को दिख रहा था कि जो INA है वो भगत सिंह का दूसरा चेहरा है। भगत सिंह को तो हम नहीं बचा पाए, लेकिन अब INA के लोगों को हम कुछ होने भी नहीं देंगे, ऐसा पब्लिक ने बोल दिया। और पब्लिक ने क्या है फिर धावा बोल दिया रेड फोर्ट पर। तो रेड फोर्ट पर अल्टीमेटली क्या हुआ कि सोसाइटी में इसकी रिकग्निशन हो जाती है, सब लोग भगत सिंह को याद करते हैं। अब कहते हैं कि we are not going to lose another Bhagat. जितने भी किसान हैं, फार्मर हैं, वुमेन हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, सोल्जर हैं, कांग्रेस है, पार्टी है, कोई भी है, सब लोग आ गए रोड पे और सबने फिर चेतावनी दे दी कि अगर कुछ भी हो गया तो फिर बुरा हो जाएगा। तो इनका एक नारा था, लाल किला को तोड़ दो, आज़ाद हिंद फौज को छोड़ दो।
और अल्टीमेटली वायसराय जिसके पास में वीटो अपना पावर होता था, अल्टीमेटली वायसराय वेवेल ने अपनी वीटो यूज़ किया और डेथ सेंटेंस को फिर अल्टीमेटली इन्हें हटाना पड़ा और लाइफ इम्प्रिजनमेंट डेथ सेंटेंस की जगह पर कन्वर्ट किया गया था। और इस तरीके से जो आज़ाद हिंद फौज की पूरी की पूरी कहानी है वो एक इंटरनेशनल अफेयर बन करके निकल के आई थी, जो कि अपने आप में इतिहास के पन्नों में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट हमारे हिस्ट्री की बुक में उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी नहीं जाती है, but still it has importance, ठीक है। अब देखिए, एक तरफ जब जापानीज़ फोर्सेस ने इंडिया पर अटैक किया था तो उस समय हमारे राजगोपाली, राजगोपालाचारी साहब थे, इन्होंने देखा कि यार ये तो बड़ा गड़बड़ चल रहा है, एक तरफ ब्रिटिश अटैक कर रहे हैं और ब्रिटिश बेसिकली कॉलोनी बना के रखे हैं और आगे जा कर के जापान का भी थ्रेट हो रहा है। तो राजगोपालाचारी ने चीज़ों की ग्रेविटी को देखते हुए ये कहा कि यार ऐसा है जो पाकिस्तान का मामला हमारे जिन्ना साहब उठा के रखे हुए हैं, इसको थोड़ा सा कंसीडर करते हैं अब, अदरवाइज़ क्या होगा कि हम लोग गुलाम ही बने रह जाएंगे, कभी हम लोग ब्रिटिश के बनेंगे, कभी हम लोग जापान के बन जाएंगे। तो इस वजह से क्या है कि राजगोपालाचारी ने कहा कि देखो ऐसा है कि हमें कुछ बनाना पड़ेगा। और 10 जुलाई 1944 को इन्होंने क्या है कि एक प्रपोजल लेकर के आया और ये जो प्रपोजल था सी आर फार्मूला के नाम से इसे जाना जाता है। ये कांग्रेस और लीग, मुस्लिम लीग के कोऑपरेशन को लेकर के था। और यहाँ पर यह कहा गया कि देखिए हम पाकिस्तान को एक्सेप्ट करते हैं, पाकिस्तान है ठीक है एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन एक काम करिए, परेशान मत होइए जिन्ना साहब, आज़ादी एक बार ले लेते हैं हम लोग, फिर उसके बाद से इस पर काम किया जाएगा। इन्होंने कहा कि Muslim League to endorse Congress demand for independence, आप हमें आज़ादी अभी दिलाइए, सब लोग मिल करके लड़ेंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे, और आज़ाद होने के बाद फिर अल्टीमेटली देख लिया जाएगा। तो cooperate with Congress in forming a provincial government at centre, क्योंकि जब कैबिनेट मिशन अभी आगे आने वाला है, जब इटली की सरकार आ गई थी तो उन्होंने यही कहा था कि इंडिया में पहले आप फटाफट जो है एक, एक Interim Govern बनवाइए और साथ ही साथ में एक कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनवाइए। तो यहाँ पर हमारे राजगोपाला साहब ने यही कहा, राजगोपालाचारी साहब ने यही कहा कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट बनाने में हमें हेल्प करिए और फिर अल्टीमेटली हम लोग क्या करेंगे, जब इंडिपेंडेंस मिल जाएगी हमें तो जो भी मुस्लिम मेजॉरिटी वाले एरियाज़ हैं वहाँ पर हम लोग एक प्लेबिसाइट करवा लिया जाएगा और देख लिया जाएगा कि पाकिस्तान बनाने में कौन-कौन लोग इच्छुक हैं। In case of partition agreement to be made jointly for safeguarding defence, commerce, communication. लेकिन यहाँ पर देखिए पाकिस्तान आप बनाइए ना बनाइए, लेकिन जो मुद्दे इंटरनेशनल अफेयर से हैं, डिफेंस या कम्युनिकेशन से हैं, उनको भारतवर्ष ही जो है वो कंट्रोल करेगा, ऐसा कहा गया था हमारे इस सी आर फार्मूला में। गांधी जी ऑब्वियसली इस, इसके फेवर में थे और उन्होंने गांधी जी ने कहा था कि हाँ ठीक है, this is very good and ये मास्टर स्ट्रोक है, बढ़िया है। लेकिन यहाँ पर हमारे जिन्ना साहब का भी एक मास्टर स्ट्रोक निकल करके आया। इन्होंने कहा कि Jinnah wanted the Congress to accept two nation theory demand, जो कि कांग्रेस तैयार नहीं थी। दूसरे तरफ इन्होंने कहा, जो हमारे जिन्ना साहब, इन्होंने कहा कि केवल और केवल मुस्लिम ही वोट करेंगे प्लेबिसाइट, जब भी प्लेबिसाइट होगी तो केवल मुस्लिम ही वोट करेंगे मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया में।
प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर? प्रॉब्लम ये है, देखिए कोई भी एरिया जो है वो हिंदू और मुस्लिम दोनों ही, दोनों ही लोगों से मिलके, हर एक प्रोविंस जो होता है वो इन दोनों लोगों से मिलके बना हुआ था। अगर किसी एरिया में सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम ही अगर वोट कर रहे हैं, that means Muslim party जो मुस्लिम लीग है वो मुसलमानों का रिप्रेजेंटेशन कर रही है, तो ऑटोमेटिकली ये कंक्लूड किया जा सकता है कि हिंदू को कांग्रेस लीड कर रही है। और यहाँ से कांग्रेस जो है एक हिंदू पार्टी के रूप में, जो पहले से हमारे जिन्ना साहब चिल्लाते हुए आ रहे थे कि कांग्रेस जो है वो हिंदुओं की पार्टी है, हिंदुओं की पार्टी है, वो कहीं ना कहीं सही हो जाता। और इस कारण से ना तो कांग्रेस वाले इस चीज़ के लिए रेडी हुए और ना ही मुस्लिम लीग भी रेडी हुई, और अल्टीमेटली सी आर फॉर्मूला हमारा फेल हो गया। एक काफ़ी अच्छा फार्मूला था लेकिन फिर भी फेल हो गया, क्योंकि यहाँ पर जो उस समय की कंडीशंस थी वो अलाउ नहीं कर रही थी कि सी आर फार्मूला को एक्सेप्ट किया जाए। कहीं ना कहीं एक कम्युनल वायलेंस फैलने का काफ़ी ज़्यादा डर था। अल्टीमेटली फिर वेवेल प्लान आता है। वेवेल प्लान में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं कि क्या-क्या चीज़ें हुई थी। यहाँ पर भी हमारे मुस्लिम लीग के जो लीडर जिन्ना साहब है उनका सेम यही रवैया था। इन्होंने फिर कहा कि मुसलमानों का रिप्रेजेंटेशन मुस्लिम लीग करेगी। तो फिर से एक ऑटोमेटिकली बातें आ गई कि यार हिंदुओं का रिप्रेजेंटेशन क्या केवल और केवल कांग्रेस पार्टी कर रही है क्या? तो अगेन यहाँ पर प्रॉब्लम थी। लेकिन अल्टीमेटली होता क्या है कि चेंज इन रिजीम हो जाती है और अल्टीमेटली एटली की सरकार आती है। एटली की सरकार आने के बाद में फिर इंडिया में इलेक्शंस हो जाते हैं और इलेक्शन होने के बाद में कांग्रेस जो है वो 91% वोट जीत करके इंडिया में सेंट्रल असेंबली में आती है, बड़े पार्टी के रूप में आ जाती है। और बाकी प्रोविंसेस में भी अगेन जो होता है मेजॉरिटी लेकर के आते हैं, लेकिन बीएसपी बंगाल सिंध पंजाब यहाँ पर इनकी मेजॉरिटी नहीं आती है। बंगाल एंड सिंध में क्या होती है कि मुस्लिम लीग सरकार बनाती है और पंजाब में जो है यूनियनिस्ट पार्टी कांग्रेस के साथ में मिल करके अलायंस में फिर पार्टी बनाती है। और इस तरीके से देखिए अब बन गया है आपका क्या, अब बन चुकी है पार्टी। देखिए इलेक्शन हो चुका है ना, देखिए इलेक्शन हो गया है। इलेक्शन होने के बाद में अल्टीमेटली दो तरह की सरकारें बन गई हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट भी बन चुकी है, सेंट्रल गवर्नमेंट बन चुकी है और दूसरी तरफ जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी बन चुकी है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी बन चुकी है। अब क्या करना होगा, अभी तो इलेक्शन हुआ है ना, चूज करके लोग आए हैं, अब Interim Govern बनानी है। तो Interim Govern बनाने के लिए किसको बुलाया जाएगा? अब बुलाया जाएगा जवाहरलाल नेहरू को भी, जवाहरलाल नेहरू को, और साथ में जिन्ना, जिन्ना साहब भी इंतजार करेंगे कि यार हमको भी बुलाया जाए। लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है कि जो वेवल रहते हैं वो इनको नहीं बुलाते हैं, बुलाते हैं खाली जवाहरलाल नेहरू को। अब जिन्ना जी इस पर मुंह फुला लेंगे अपना, मुंह फुलाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है क्या हो जाएगा, यहाँ पर आएगा direct action day. This is direct action day.
जहां पर एक तरफ कांग्रेस मुस्लिम लीग के बीच में यह टसल चल रही थी, वहीं दूसरी ओर एक छोटा सा नया इशू इमर्ज होके आ गया था और वो इशू था Royal Indian Navy issue, RIN issue. ये क्या था? देखिए, जो रॉयल इंडियन नेवी के जो मेंबर थे या कह लीजिए कि जो भी लोग यहाँ पर सुरक्षा का काम देखते थे वो नॉन कमीशन्ड ऑफिशियल्स थे। हुआ क्या था कि मुंबई में एच एन एस तलवार, यहाँ पर जो लोग थे वो ब्रिटिश के खिलाफ जो होता है आवाज़ उठा दिए थे। अब देखिए, ये जो आवाज़ उठानी थी उसके पीछे कारण वही पुराना था, खाने पीने, रेस, रैंकिंग, रिस्पेक्ट, सैलरी, इन सब की चीज़ों को लेकर के लोगों के मन में विद्वेष था कि ब्रिटिश और इंडियन सबको साथ में नहीं रख रहे हैं, एक जैसा व्यवहार नहीं कर रहे हैं। तो लोगों के मन में जो ये डिफ्रेंसिएशन उसके खिलाफ जो होता है लोग आवाज़ उठाते रहते थे। लेकिन उस समय एक घटना हो गई, बीसी दत्ता का अरेस्ट हो गया था। क्वेश्चन ये उठता है बीसी दत्ता का अरेस्ट क्यों हुआ? बीसी दत्ता का अरेस्ट इसलिए हुआ था क्योंकि इन्होंने यहाँ बॉम्बे की जो एच एन एस तलवार है इसकी दीवारों पर लिख दिया था इंडिपेंडेंट इंडिया, इंडिपेंडेंस की जो होती है वो स्लोगन्स लिख दिए थे और इस स्लोगन्स के कारण से अल्टीमेटली जो बीसी दत्ता इनकी अरेस्ट हो जाती है। अरेस्ट होती है तो बस गुस्सा पहले से था, बस फूट पड़ा, फूट पड़ा तो फिर जो है रेड फोर्ट ट्रायल इनका भी हो गया। रेड फोर्ट ट्रायल होने के बाद में अल्टीमेटली अब क्या है कि एक तरफ जहां पर ब्रिटिश सरकार के साथ में बातचीत चल रही थी और मामला सुलझता हुआ दिख रहा था, RIN कहीं ना कहीं उस मामले को गड़बड़ करता हुआ दिख रहा था, क्योंकि ये स्टार्ट तो हुआ बॉम्बे से, ये स्टार्ट हुआ बॉम्बे से, लेकिन ये स्प्रेड कर गया हर जगह। ये मद्रास में भी स्प्रेड कर गया, सिंध में भी स्प्रेड कर गया, बॉम्बे से आपका कलकत्ता में भी स्प्रेड कर गया। तो ये काफ़ी बढ़ते आ रहा था और फिर से एक नया आंदोलन की तैयारी करना शुरू कर दिया। तभी हमारे बड़े-बड़े लोग जाते हैं, बड़े-बड़े लोगों का मतलब हो गया शौकत अली, तीन लोग जाते हैं यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, शौकत अली, शौकत अली जाते हैं, प्लस गांधी जी जाते हैं, प्लस और कौन जाता है, और जाते हैं आपके मौलाना आज़ाद, ये जाते हैं और जो RIN के मेंबर हैं इनको समझाते हैं कि भैया ऐसा है, तुम लोग टेंशन मत लो और बातें चल रही हैं ब्रिटिश सरकार के साथ में, हम लोग जल्दी ही तुमको रिहा भी करवा लेंगे, फिलहाल अभी आप सरेंडर करिए। तो अल्टीमेटली RIN जो होती है वो जा करके सरेंडर कर देती है। तो ये जो मामला चल रहा था वो मामला भी ख़त्म हो जाता है। अल्टीमेटली फिर ये जो इशू इंडिया में छोटा सा उठ रहा था वो भी ख़त्म हो गया। अब जो वापस से निगोसिएशन चल रही है ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ में, हम लोग उस पर आ जाते हैं। वहाँ पर ब्रिटेन में तख्ता पलट हो चुका है, नई सरकार आ चुकी है, लेबर पार्टी की सरकार आ चुकी है, एटली साहब बन चुके हैं प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री बनते ही इन्होंने क्या किया, कैबिनेट मिशन का आइडिया लेकर के आया और अल्टीमेटली इंडिया में कैबिनेट मिशन भेज दिया। कैबिनेट मिशन का काम क्या था, देखिए सरकार बन चुकी है, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल लेवल पे और प्रोविंशियल लेवल पे इलेक्शन हो चुके हैं, सरकार बनानी है। दूसरा काम है अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करना। तो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म के लिए अब इनका काम है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाना।
कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनाने में अब देखिए वहाँ अब क्या सीन चल रहा है। सेंट्रल में, सेंट्रल गवर्नमेंट में Interim Govern बनाने की बात चल रही है, प्रोविंसेस में ऑलरेडी सरकार बन चुकी है, ये काम पहला हमारा कंप्लीट हो गया। दूसरा काम है अब कंस्टिट्यूएंट असेंबली को बनाना, कंस्टिट्यूएंट असेंबली को बनाना। अब यहाँ पर ये कहा गया, एटली साहब ने बोला कि अच्छा ठीक है बताओ कैसे बनाया जाए। तो कांग्रेस ने कहा चलो यार इलेक्शन करा लो, क्या करना है। इलेक्शन कराने में फिर कांग्रेस ने ये मतलब एटली ने कहा नहीं बहुत टाइम लग जाता है यार, इलेक्शन बार बार इलेक्शन ही करवाते रह जा रहे हैं, मज़ा ही नहीं आ रहा है। तो अल्टीमेटली ये हुआ अच्छा ठीक है चलो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के आधार पर हम लोग चीज़ों को भेज देंगे। और अल्टीमेटली होता क्या है कि कैबिनेट मिशन के बाद जब कैबिनेट मिशन आती है तो हमारे जिन्ना साहब जो है उसमें देखते हैं कि यार कॉन्सेप्ट ऑफ पाकिस्तान इसमें बात ही नहीं किया गया है, प्लस Interim Govern के लिए जवाहरलाल नेहरू को बुला लिया जा रहा है, हमारा तो कोई इज्जत ही नहीं है, हमारा तो कोई पहचान ही नहीं है, हम तब से 1940 से झूठ में लड़ते हुए आ रहे हैं। अब हमारे जिन्ना साहब का पारा चढ़ जाता है हाई लेवल पे और ये कहते हैं कि अब बनेगा Direct Action Day, आज ही हम आज़ादी ले करके रहेंगे। और इन्होंने मुसलमानों को बोल दिया हिंदुओं पर अटैक कर दो, यह हमारे नहीं है, यह हमको ऐसे पाकिस्तान नहीं बनाने देंगे, इन पर अटैक कर दो। और अल्टीमेटली 16 अगस्त 1946 को एक ब्लैक डे के रूप में निकल करके आता है और यहाँ पर डायरेक्ट अटैक होता है। 12 अगस्त, 12 अगस्त 1946 को नेहरू को इनवाइट किया जाता है Interim Govern बनाने के लिए और नेहरू जी जाते भी हैं, Interim Govern बना भी लेते हैं, मेंबर वगैरह 13 मेंबर कांग्रेस के चुन लिए जाते हैं as format of interim government. फिर राइट से स्टार्ट हो जाती है, ईस्ट बंगाल से स्टार्ट होती है और ये फिर अल्टीमेटली नोआखली में कोलकाता में जो होती है वो स्टार्ट होती है और यहाँ पर हिंदू मुस्लिम ब्लड शेड स्टार्ट हो जाता है। लाखों लाख लोग, मतलब 4 से 5 लाख लोग मारे जाने की बात लिखी गई है, लेकिन कितने मारे गए तो ये खैर तो कोई जानता ही नहीं है। फर्स्ट सितंबर 1946 को ये अब बॉम्बे में भी स्टार्ट हो गया और ये पूरे भारत में स्प्रेड करते जा रहा था। हिंदू मुस्लिम जो विवाद था ये पहला कम्युनल विवाद था जहां पर इस तरीके से बड़े लेवल पर ब्लड शेड हो रही थी। लॉ एंड ऑर्डर जो होता है क्रिपल डाउन कर चुकी थी, पुलिस भी अब सरेंडर कर चुका था कि यार मेरे बस का नहीं है ये, अभी तक तो ये हमसे लड़ रहे थे तो मारपीट कर लेते थे, अब आपस में ही लड़ रहे हैं, अब हम लोग क्या करें। अल्टीमेटली माउंटबेटन ने कहा गांधी जी को कि भैया ऐसा है, अब हमारे हाथ से मामला निकल चुका है, आप, आप ही कुछ देखिए। गांधी जी फिर नोआखली में जाते हैं, चौराहे पर बैठ जाते हैं, चौराहे पे बैठते हैं, जैसे ही वैसे ही रायट जो होता है वो स्टॉप हो जाता है। गांधी जी भी कहते हैं देख रहे हो, ठीक है, this is the भौकाल। और अल्टीमेटली माउंटबेटन ने कहा कि जो गांधी है ये एक्चुअल में गांधी नहीं, ये वन मैन बाउंड्री फोर्स है। अल्टीमेटली जो, अ, राइट था कोलकाता में रुक जाता है, लेकिन बॉम्बे में चलता रहता है और बिहार में फिर नया स्टार्ट हो जाता है। एक तरफ जहां पर मुसलमान जो है ईस्ट बंगाल में तबाही मचा रखे थे। अब हिंदुओं ने तबाही मचाना शुरू कर दिया कहाँ पर? गढ़ मुक्तेश्वर में। गढ़ मुक्तेश्वर जो है वो बिहार में पड़ता है और यहाँ पर फिर से वही किलिंग्स, वही सब चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं। तो बिहार के गढ़ मुक्तेश्वर में हिंदू डोमिनेट कर रही थी, बंगाल के नोआखली में मुसलमान डोमिनेट कर रही थी। अल्टीमेटली क्या होता है कि फिर बातें ये होती हैं कि यार ऐसा है, जिन्ना को भी बुलाओ, नहीं तो ये सारा काम जो होता है वो गड़बड़ हो जाएगा। और जिन्ना भी इसी तैयारी में थे कि देखो ऐसा है, Interim Govern में घुसना ज़रूरी है, नहीं तो आऊँ करते रह जाएंगे और हमें मिलेगा कुछ नहीं। तो जिन्ना भी चाहते थे Interim Govern में पहुंचना। तो अल्टीमेटली नेहरू जो है जिन्ना से मिलते हैं और फिर ये होता है कि चलो ठीक है, Interim Govern में जिन्ना को भी बुला लो, नहीं तो काम नहीं चलेगा। Interim Govern फिर आती है। 6 अगस्त 1946 को proposal to form interim government होता है। 12 अगस्त 1946 को नेहरू एक्सेप्ट कर लेते हैं। 16 अगस्त 4 दिन बाद जो होता है Direct Action Day स्टार्ट हो जाता है और 2 सितंबर 1946 को Nehru and his 12 member team आ जाती है। जिन्ना बाद में जो है ज्वाइन कर लेते हैं। अच्छा देखिए यहाँ पर कुछ नाम भी लिखे गए हैं, ये जो हमारे कांग्रेस के मेंबर थे, जवाहरलाल नेहरू थे, सरदार पटेल थे, राजेंद्र प्रसाद थे, अरुणा आसफ अली थे, बलदेव सिंह थे, सी राजगोपालाचारी थे, जॉन मथाई थे, शरद चंद्र बोस थे, जगजीवन राम थे, भाभा थे, इसके अलावा सफ़त अहमद खान थे और सैयद अली थे। अब देखिए अगर मेंबर्स को देखेंगे तो यहाँ पर हिंदू मेंबर भी हैं, यहाँ पर मुस्लिम मेंबर भी हैं, यहाँ पर सिख मेंबर भी हैं, यहाँ पर पारसी मेंबर भी हैं, यहाँ पर एंग्लो इंडियन भी थे। मतलब पूरी तरीके से कांग्रेस ने ये कोशिश किया था कि हर एक ग्रुप का रिप्रेजेंटेशन हो जाए। बाद में फिर हमारे जिन्ना साहब भी आते हैं, जिन्ना साहब Interim Govern को ज्वाइन कर लेते हैं और अल्टीमेटली कहते हैं हमारे 5 मेंबर जाएंगे। कांग्रेस कहती है 5 तुम्हारे जाएंगे तो फिर हमारे कहाँ से जाएंगे? तो इन्होंने कहा कि तुम मुसलमानों को हटा दो और हमारे जो मुसलमान हैं वो हम आ जाएंगे। अल्टीमेटली दोनों के बीच में फिर बातें सेटल डाउन होती है और 13 मेंबर पे बातें चल जाती हैं, चलो ठीक है 13 मेंबर की Interim Govern बन जाएगी। हटाए कौन कौन गए थे? हटाए गए थे सैयद अहमद, सफ़त अहमद खान, इनकी जगह पर जिन्ना आ गए थे। सैयद अली की जगह पर लियाकत अली आ गए थे। शरद चंद्र बोस की जगह पर गजनवारा आ गए थे और इसके अलावा दो और मेंबर आ गए थे जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। हमारे ऊपर के जो दो लोग हैं यही इंपॉर्टेंट है, जिन्ना और लियाकत अली। अल्टीमेटली क्या होता है, पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन होता है और लोग अपने आपस में मंत्रालय देख लेते हैं, जो कि आप लोग पॉलिटी में पढ़ रखे होंगे कि Interim Govern के दौरान में किसके पास फूड मिनिस्ट्री, किसके पास होम मिनिस्ट्री, किसके पास कौन सी मिनिस्ट्री थी। क्वेश्चन ये उठता है कि अचानक से जिन्ना अपने पाकिस्तान पाकिस्तान का राग अलापना छोड़ करके क्यों ये मिल गए थे और आ गए थे इंडिया में, और इंडिया में क्यों ये Interim Govern बना लिए? उसका कारण ये था, जिन्ना का काम ये था कि जो भी बातें होंगी कांग्रेस में हम उसका बायकॉट करेंगे और इस Interim Govern को चलने नहीं देंगे, तोड़ के रहेंगे, और यही इनका काम था। जिन्ना एक्चुअली मेल इंटेंशंस के साथ में आए थे to disturb the inter, interim government. While joining the interim government, that's, uh, that's the sole ob-, objective कि इन्होंने डिमांड ऑफ पाकिस्तान को रेस करना है और डेवलपमेंट ऑफ the country को रोकना है।
अल्टीमेटली क्या होता है कि सब लोग मिल करके आते हैं और माउंटबेटन के पास में जाते हैं, मेट विद नेहरू, सरदार पटेल, जिन्ना और जितने भी लोग हैं माउंटबेटन सबसे मिलते हैं। और अल्टीमेटली अब ये कहते हैं कि देखो ऐसा है, एक ही सोल्यूशन है और वो है पार्टीशन। अब हमें पार्टीशन ही करना पड़ेगा। और फिर माउंटबेटन चले जाते हैं लंदन में, वहाँ पर अपने जो भी रिकमेंडेशंस होती हैं बताते हैं कि देखो ऐसा है कि पार्टीशन ही एकमात्र केवल और केवल रास्ता है, इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन रह ही नहीं गया है। अल्टीमेटली ये तीन जन तीन जून 1947 को आ जाते हैं और Mountbatten Plan दे देते हैं, कहते हैं कि देखो ऐसा है कि अब टू नेशन तो आएगा, इंडिया और पाकिस्तान तो आएगा। अब यहाँ पर हमारे जो पाकिस्तान वाले लोग हैं एकदम दिल खुश, मज़ा आ गया। तो पार्टीशन जो होता है, क्वेश्चन ये होता है कि आखिर में डिवाइडिंग लाइन क्या बनेगी, ठीक है, कैसे डिवाइडिंग होगा। तो ये कहा गया कि चलो ठीक है, कमीशन बताएगा। अब ये अभी तक की बात ये हो रही थी, वेवेल प्लान या कोई भी प्लान जब हो रहा था तो उसमें ये बातें हो रही थी कि यार अभी बताना शुरू कर दिए थे कि सिंध में बनेगा, पाकिस्तान में बनेगा, फलाना में बनेगा। माउंटबेटन ने कहा देखो ऐसा है कि अगर हम बताएंगे तो फिर वही घूम फिर करके वन स्क्वायर वाली बात हो जाएगी, एक कमीशन बनाया जाएगा जो ये बताएगी क्या क्या चीज़ें हैं, अपने हिसाब से वो फॉर्मूला बताएगा और अल्टीमेटली चीज़ें हो जाएंगी। क्वेश्चन ये होता है इसके खिलाफ कौन थे? खिलाफ थे गांधी जी और अब्दुल कलाम, अबुल कलाम आज़ाद मतलब मौलाना आज़ाद। ये लोग एकदम खिलाफ थे, ये लोग चाहते ही नहीं थे कि पा-, पार्टीशन हो। इन्होंने एक पल को ये भी मान लिया था कि जिन्ना को प्रधानमंत्री बना लो यार, लेकिन पार्टीशन मत करो। लेकिन खैर हमारे सरदार पटेल भी का भी यही कहना था कि जिन्ना को नहीं बनाना है क्योंकि वो कम्युनल आदमी है, कम्युनल है वो कहीं ना कहीं जो होता है वो हमारे देश को आज़ाद कराने में जो होती है प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। अगर देखा जाए कि Mountbatten Plan आखिर में था क्या, तो Mountbatten Plan था freedom with partition formula to accept, widely accepted, ठीक है। यहाँ पर यह कहा गया कि जो पंजाब बंगाल की जो प्रेसिडेंसी है ये दो ग्रुप में हिंदू और मुसलमानों के रूप में जो होता है पार्टीशन के रूप में इसको डिवाइड कर दिया जाएगा। Simple majority of either group voted for partition then these provision provinces will be partitions. और इस तरीके से जो पंजाब और बंगाल है यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया इलेक्शन के हिसाब से, और अब पंजाब जो होता है कुछ पार्ट पंजाब का पाकिस्तान में चला गया और कुछ पार्ट बंगाल का पाकिस्तान में चला गया। जैसा कि आप लोग जान ही रहे हैं ईस्ट बंगाल जो होता है वो पाकिस्तान बन गया। फिर अल्टीमेटली ये कहा गया कि जो टू डोमिनियंस है, एक सेकेंड यार गड़बड़ हो गया, yes, two dominions and two constituent assembly ये क्रिएट की जाएगी, एक इंडिया और एक पाकिस्तान। सिंध को अपना डिसीजन लेने की आज़ादी रहेगी कि सिंध अपने मन से पाकिस्तान या इंडिया में आ सकता है। इसके अलावा नॉर्थ वेस्ट जो फ्रंटियर है जहां पर खान अब्दुल गफ्फार खान है और सिलहट का जो इलाका है ये रेफरेंडम पे छोड़ दिया जाएगा कि चलो ठीक है रेफरेंडम के हिसाब से देख लिया जाएगा क्या कुछ करना है। अल्टीमेटली कांग्रेस जो होता है इन सब बातों को देख करके कहा चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ये कहा गया कि जो भी इंडिपेंडेंट प्रिंसली स्टेट है उनके ऊपर, उनकी मन मर्जी के ऊपर है कि वो पाकिस्तान को ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर इंडिया को ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर स्टैंड स्टिल रहना चाहते हैं, अपना अलग रहना चाहते हैं।
Accession of Hyderabad to Pakistan ruled out, कि हैदराबाद जो होता है पाकिस्तान में नहीं जाएगा। Independence of Bengal again ruled out हो गया था और अल्टीमेटली 15 अगस्त 1947 को आज़ादी दे दी गई थी। और एक दिन पहले ही जिन्ना जी ने अपनी बाजी मार ली और 14 अगस्त 1947 को ही पाकिस्तान का आ, मतलब पाकिस्तान जो होता है वो प्रपोज कर दिया, लेकर के आ गया और इस तरीके से चीज़ें हो गई थी। को क्लियर हो गया क्या है, ठीक है। इसके अलावा बाकी छोटी मोटी और भी चीज़ें हैं, उसको आप लोग देख लीजिएगा क्या है, ठीक है। अब ज़रा हम लोग आते हैं कांग्रेस के साथ में। बंटवारा हो रखा था तो बंटवारे के लिए अब Mountbatten Plan को जो है एक्सेप्ट कराना था कांग्रेस में। तो कांग्रेस ने बोल तो दिया था हाँ ठीक है मज़ा आ गया, लेकिन अब क्या है, कांग्रेस के बोल देने से कुछ नहीं होता है। अब ये जाएगा कांग्रेस के असेंबली में। कांग्रेस के असेंबली में पहुंचा, कांग्रेस की मीटिंग हुई जो एनुअल मीटिंग होती है, और वहाँ पर एक सिरे से खारिज कर दिया गया कि यार नहीं, फिर से बातें हो गई वन स्क्वायर कि यार घूम फिर करके बातें वही हो गई। अब पटेल और नेहरू ने घूम फिर करके कहा यार गांधी जी को पटा लो, गांधी जी को अगर हम समझा लेंगे तो फिर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। गांधी जी समझते समझाते कुछ नहीं, उन्होंने कहा ऐसा है तुम लोग अपना अपना देख लो, हमें अब मतलब नहीं है। और ये कह करके अपना चले गए साबरमती आश्रम। अबुल कलाम जो मौलाना आज़ाद थे उन्होंने कहा कि हम हम सुनेंगे ही नहीं, हमें पार्टीशन चाहिए ही नहीं एट एनी कॉस्ट। लेकिन खैर बाकी जो लोग थे जैसे चौथराम हो गए सिंध के, या डॉक्टर किचलू हो गए पंजाब के, पुरुषोत्तम दास हो गए, ये भी साफ साफ पार्टीशन के खिलाफ थे, अंतिम मोमेंट तक ये लोग खिलाफ थे। लेकिन अंत में सब लोगों को समझाया बुझाया जाता है और अंत में क्या होता है कि कांग्रेस में पारित हो जाता है कि चलो ठीक है, पार्टीशन ही अगर एकमात्र रास्ता है तो कर लो, हमें क्या दिक्कत है भाई, कर ही लो। तो आधे लोग ऐसे थे जो सुनने को तैयार ही नहीं थे और कहीं ना कहीं जो होता है वो अगेंस्ट थे। फिर भी लोगों ने यही कहा चलो ठीक है, अगर this is the last option तो चलो ठीक है हम साइन कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे तरफ अगर मुस्लिम लीग के बारे में बात किया जाए तो मुस्लिम लीग में 390 मेंबर थे और सब लोग एकदम दिल खोल के हंस रहे थे, मज़ा आ गया, पहली बार तो कोई पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज़ किया है। तो ये चीज़ें चल रही थी। तीसरी ओर हमारे खान अब्दुल गफ्फार खान थे, उनको जब पता चला कि यार पार्टीशन वार्टीशन वाली चीज़ हो रही है और इन्होंने ये कहा कि ऐसा है अब जब दो राष्ट्र बन रहा है तो दो नहीं बनेगा, अब तीन बनेगा, हमारा पख्तूनिस्तान अलग बनेगा, हम पख्तून हैं, हम अलग हैं, हम ना हिंदुस्तान में रहेंगे ना पाकिस्तान में रहेंगे, या तो फिर पार्टीशन ही मत करो या फिर पख्तूनिस्तान तीन बनाओ। अब यहाँ पर देखिए मामला फंस गया। और इनफैक्ट जब Mountbatten Plan आया था तो हम लोगों ने यहाँ पर देखा है कि जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है, देखिए यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है, यहाँ पर कराया जाएगा रेफरेंडम। अब इस रेफरेंडम में क्या होना है, रेफरेंडम में ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर वोटिंग होगी। अब देखिए यहाँ पर हमारे जिन्ना साहब ने क्या डर्टी पॉलिटिक्स खेला था। जिन्ना साहब ने देखा कि यार ऐसा है कि यहाँ पर खान अब्दुल गफ्फार खान के जो सपोर्टर्स हैं वो बड़े ज़्यादा हैं और 100% श्योर है कि ये इंडिया में जा कर के मिल जाएंगे या फिर पख्तूनिस्तान बना लेंगे। पख्तूनिस्तान को तो खैर सिरे से खारिज कर दिया गया था, माउंटबेटन नहीं बोला नहीं दो ही बनेगा, चुन लो उन्हीं दोनों में से। तो फिर जिन्ना ने क्या किया था, यहाँ पर फॉल्टी जो वोटिंग होती है वो करवाई थी। तो फॉल्स प्रैक्टिसेस यहाँ पर करवाई गई थी और यहाँ पर जो वोटिंग करवाई थी वो रिग्ड वोटिंग करवाई गई थी। रिग्ड होने के कारण से अल्टीमेटली जो यहाँ पर रेफरेंडम का रिजल्ट आता है वो पाकिस्तान के फेवर में आ गया और इस तरीके से पाकिस्तान ने कैप्चर कर लिया। वो बात दूसरी है कि आज भी ये एरिया डिस्टर्ब है, आज भी जो पख्तूनिस्तान है वो डिस्टर्ब इलाका है और कहीं ना कहीं जो होता है वो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में जो होता है डिस्टर्बेंस रहती ही रहती है। क्लियर हो गया क्या है? और इस तरीके से पूरी की पूरी ये जो स्ट्रगल, इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है वो ख़त्म होती है। अंत में 1947 में इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास कर दिया जाता है और यहाँ पर क्या है कि अपना ब्रिटिश पार्लियामेंट जो होता है इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट को पास करने के साथ ही साथ में इंडिया को 15 अगस्त 1947 को आज़ाद घोषित कर दिया जाता है। The creation of two independent state India and Pakistan, governor general for each dominion of effective operation of the act. अब देखिए 1947 में तो आज़ाद हुए हैं हम लोग, अभी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना है, तो इसलिए गवर्नर जनरल वाली जो चीज़ है वो गवर्नर जनरल ही चलेगी। 1950 में जा करके हम लोग डेमोक्रेटिक होंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लोग डेमोक्रेटिक होंगे। अब हमारा इलेक्शन होगा 1951 से, अब हमारे जवाहरलाल नेहरू जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे और प्रेसिडेंट के रूप में हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनेंगे। तो वो 1950 ऑनवर्ड्स है, इनफैक्ट 51 से चीज़ें जो होती हैं वो होंगी, ठीक है। तो ये अभी क्या है, हमारे सी राजगोपालाचारी को गवर्नर जनरल बना दिया जाता है और पहले इंडियन गवर्नर जनरल रहते हैं। और यहाँ पर मेन काम क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन बनाना। इनका काम था मेन कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, प्लस साथ ही साथ में पार्टीशन की चीज़ों को देखना। हर एक चीज़ का पार्टीशन हुआ था। इनफैक्ट इंडिया में जो इंडिया का जो, अ, कंसोलिडेटेड फंड था उसका भी पार्टीशन हुआ था। उसमें भी जो होता है, अ, पाकिस्तान को जो भी फंड्स आए थे, I guess 5 crore और जितना भी आए थे वो सारे फंड्स होते हैं पाकिस्तान को दिए गए थे। आर्मी का डिवीज़न किया गया था, सीट का डिवीज़न किया गया था, टेरिटोरियल एरिया का डिस-, मतलब डिवीज़न किया गया था, हर चीज़ का डिवीज़न किया गया था, ठीक है। इनफैक्ट कपड़ों तक का डिवीज़न कर दिया गया था कि कितना पाकिस्तान वाले लेकर के जाएंगे। तो ये चीज़ हो गई थी। तो ये पार्टीशन की कहानी है, ठीक है। Constituent Assembly of each new dominion were to exercise the power of legislature of that dominion. The existing Central Legislative Assembly and the Council of State were to be automatically dissolved. The formation of new constitution, both dominion to act in accordance with the Government of India Act 1935. और इस तरीके से जो जिन्ना थे वो first governor general of Pakistan बन गए और, अम, इंडिया में जो होता है वो सी राजगोपालाचारी बन गए। अल्टीमेटली क्या हुआ कि इसके बाद से फिर आपकी पोस्ट इंडिपेंडेंस शुरू हो जाती है और पोस्ट इंडिपेंडेंस में हम लोग अलग से क्लास देखेंगे पोस्ट इंडिपेंडेंस की, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे किस तरीके से इंटीग्रेशन ऑफ इंडिया, कैसे अलग-अलग स्टेट जो होते हैं वो इंडिया में आकर के मर्ज हुए थे। तो ये थी पूरी की पूरी कहानी Modern History की। अब देखिए Modern History में छोटे-मोटे कई सारे इवेंट्स हुए हैं, बहुत सारी चीज़ें होती रही हैं। हम लोगों ने जो ब्रॉडली डिस्कस किया वो मेजर मेजर बड़े-बड़े इवेंट्स जो होता है वो हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। दूसरा, बहुत सारी ऐसी घटनाएं, बहुत सारे ऐसे इवेंट्स और बहुत सारे ऐसे स्टोरीज हैं जो कि अभी भी हम लोग डिस्कस नहीं किए हैं and, uh, they are obviously not important for, um, our examination and that is why we have not discussed. लेकिन फिर भी अगर आप पढ़ना चाहें, देखना चाहें, then obviously you can go through with it. Novels कई सारी लिखी गई हैं जिसको कि आप पढ़ करके इंडियन नेशनल स्ट्रगल के बारे में और भी जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। अगर आपको इंटरेस्ट है तो बिल्कुल आपको पढ़ना चाहिए। अदरवाइज़ देखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो भी हम लोगों ने डिस्कस किया that is more than sufficient. इसके अलावा कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। केवल आपको क्या करना है, कोई भी आप एक बुक को उठाइए और फिर उसे रीड कर लीजिए, चाहे वो स्पेक्ट्रम हो, चाहे फिर वो आप कोई भी, कोई भी बुक आप उठा सकते हैं और फिर उसे फिर आप रीड करिए, और इस तरीके से आपको जो है कंफर्टेबिलिटी भी आ जाएगी आपको पूरे एग्जामिनेशन में। तो ये थी Modern History पूरी, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। कोई डाउट रहेगा तो आप अपने डाउट को ईमेल या फिर टेलीग्राम के थ्रू पूछ लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। इसके अलावा पीडीएफ को एक्सेस करने के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं, gs मेंबरशिप। और इसके अलावा हम लोग प्लान भी कर रहे हैं आंसर राइटिंग वगैरह को भी डिस्कस करने की। तो जैसा भी होगा you can email your thoughts also, ठीक है। और बाकी हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, कुछ नया शुरू करेंगे। Till then good bye, thank you so much.